हेलो दोस्तों, अर्ली फाइनेंशियल AZadi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Dividend and passive income series में आज हम ओएनजीसी के बारे में बात करने वाले हैं, जहां पर हम पिछले 11 सालों का ओएनजीसी का डिविडेंड डेटा लेकर आए हैं। उनकी हम एनालिसिस करेंगे, ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या डिविडेंड के जरिए पैसिव इनकम जनरेट हुई है इन्वेस्टर्स के लिए, इन्वेस्टर्स का कैसा स्टॉक परफॉर्मेंस जो एक्सपीरियंस है वो कैसा रहा है, सब कुछ इस वीडियो में हम डिटेल में जानेंगे। और ये पूरा वीडियो दोस्तों एक्सेल शीट में होने वाला है। तो जो पहला डेटा जो है मैं आपके सामने वो मैं बताऊंगा कि ओएनजीसी कंसिस्टेंट डिविडेंड दे रही है या नहीं। तो आप देख सकते हैं यहां पर light blue light green colour में कि जनवरी 2012 से हम डेटा लेकर आए हैं और हर फाइनेंशियल ईयर में क्या उन्होंने डिविडेंड दिया है या नहीं। जैसे एफ वाई ट्वेल्व में डिविडेंड, थर्टीन में डिविडेंड दिया है, फोर्टीन में दिया है, फिफ्टीन में दिया है, सिक्सटीन में डिविडेंड दिया है और उसके बाद ये जो फाइनेंशियल ईयर सेवनटीन है यहां पर एक बार ओएनजीसी ने बोनस भी दिया हुआ है वन इस टू टू के रेशियो में। खैर हम लोग यहां पर चूंकि बोनस दिया हुआ है तो हमारा जो डिविडेंड कैलकुलेशन है वो चेंज हो जाएगा, तो वो मैं आपको समझाऊंगा। फिर हम अभी फिलहाल देख रहे हैं कि हर साल डिविडेंड आया है या नहीं। 2017, 18, 19, 20, 21, 22 रेगुलर डिविडेंड आया है। पिछले फाइनेंशियल ईयर में टेन रुपीज फिफ्टी पैसे का डिविडेंड आया था और अभी का जो फाइनेंशियल ईयर है उसमें टेन रुपीज सेवेंटी फाइव पैसा का यहां पर डिविडेंड आ रहा है। आप अभी देख सकते हैं ये जो डेटा है नवंबर 2022 में 675 का डिविडेंड, बहुत रिसेंट में फरवरी 2023 में एक्स डेट ही है चार रुपए का डिविडेंड की, और फाइनल डिविडेंड का भी एक्सपेक्टेशन रह सकता है। और ये मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि ये जो डेटा जब मैं एनालाइज कर रहा था तो हर बार ओएनजीसी की तरफ से फाइनल डिविडेंड भी आ रहा था। ठीक है, फाइनल डिविडेंड कब आएगा? जब क्वार्टर फोर और जो फाइनल रिजल्ट्स आएंगे तब आएंगे। वो जनरली कब आते हैं? मई या फिर जून के महीने में आते हैं। ठीक है, तो एक चीज हमको पता चली, कंसिस्टेंट डिविडेंड ओएनजीसी के जो भी इन्वेस्टर्स हैं उनको मिल रहा है। अब नेक्स्ट मैं बात करूंगा कि इन्वेस्टर्स का कैसा स्टॉक में एक्सपीरियंस रहा है और डिविडेंड बढ़ा है या कम हुआ है। आगे बढ़े उससे पहले दोस्तों, personal finance, passive income, mutual fund, stock analysis पर रेगुलर कंटेंट हमारे आते रहते हैं। आप हमारा Telegram ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है। 3200 से ज्यादा कम्युनिटी जुड़ी हुई है। तो सबसे पहले ये स्टॉक का डेटा, ठीक है, समझ लीजिए जनवरी 2022 में किसी इन्वेस्टर ने 1 लाख रुपया इन्वेस्ट किया होता, उस समय में शेयर प्राइस 170 के पास था। और बिल्कुल शॉक्ड मत होइएगा, मार्च 2023 में अभी अगर आप शेयर प्राइस देखेंगे उससे भी कम में है, मतलब सेविंग बैंक अकाउंट का भी रिटर्न ज्यादा है और ओएनजीसी का जो शेयर प्राइस का पिछले 10-11 सालों में रिटर्न बिल्कुल नहीं है। लेकिन देखिए, जब हम डाटा के साथ एनालाइज करते हैं तो इंटरेस्टिंग चीज हो जाती है टाइम पीरियड। ये 2012 का मैं ये डेटा ले रहा हूं, अगर यही डेटा मैं मार्च, ठीक है, 1 मार्च 2020 का मैं ये डेटा लूं, तो उस समय में शेयर प्राइस ओएनजीसी का कुछ 88 रुपीस था। तो ये सब इन्वेस्टर की बाइंग प्राइस के ऊपर बहुत डिपेंड करता है। उसके हिसाब से आप देखेंगे तो फिर तो 20% का यहाँ रिटर्न है। आप यहाँ पर मैं यहाँ पर आपको स्क्रीनर में दिखाता हूँ, देखिए 3 ईयर का ये डेटा है, बिल्कुल मार्च 2020 में, ठीक है। उस समय में कोरोना का थोड़ा डर के कारण थोड़ा सा पैनिक भी होना शुरू हो गई थी मार्केट में। उस समय में देखिए आप 88 रुपीस का शेयर प्राइस था। तो उन इन्वेस्टर्स के लिए तो बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा होगा। तो एक चीज हमको इस डेटा से पता चल रही है, लॉन्ग टर्म या फिर जो इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने, जिनकी होल्डिंग पीरियड 8 इयर्स 10 इयर्स है, उनके लिए बैड एक्सपीरियंस रहा है। लेकिन लास्ट 2-3 इयर्स में लिए जो इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए ग्रेट एक्सपीरियंस रहा है, ठीक है। अब मैं डिविडेंड के बारे में बताता हूं कि डिविडेंड बढ़ा है या कम हुआ है, डिविडेंड यील्ड कैसी रही। समझ लीजिए आपने 1 लाख रुपया इन्वेस्ट किया है, किसमें, ओएनजीसी में। तो पहले ही साल एक्चुअली में आपको 5.7% की यील्ड तो मिल जा रही थी। क्यों? 5735 रुपीज मिल जा रहे थे। दूसरे साल भी 5588, 5080, 588, फिर 5000 रुपए का डिविडेंड, फिर आपको डिविडेंड मिल रहा था, फिर आपको बोनस मिला, तो बोनस मिला तो आपके जितने भी शेयर्स हैं वो ज़्यादा बढ़ गए। पहले 588 शेयर्स थे, फिर 882 हो गए थे इसके स्टडी के हिसाब से। आप यहाँ पर देख सकते हैं एक बार डिविडेंड 3.1% बिल्कुल गिर भी गया। कब गिर गया था ये? 2000, अ, जो 20-21 का जो फाइनेंशियल ईयर है तब हमने देखा था गिरा हुआ था। तेल के प्राइस भी बहुत गिरे थे। अभी रिसेंट में अगर आप देखेंगे टेन रुपीज फिफ्टी पैसा का पिछले फाइनेंशियल ईयर में डिविडेंड आया है, जो कि अच्छा डिविडेंड है। ग्राफ्स के, ग्राफ से मैं आपको समझाऊंगा ताकि आपको समझने में आसानी रहेगी। ये देखिए, ये डिविडेंड का ग्राफ है और इस ग्राफ से मुझे अच्छा भी लगता है, फैसिनेटिंग भी लगता है और थोड़ी सी चिंता भी होती है। क्यों? देखिए 2012 से आप 18 देखेंगे, देखिए 2012 से 18 देखेंगे, डिविडेंड एक लगभग रेंज में है, 5000 से 5800, 5900 के रेंज में मिल रहा है, ठीक है। फिर नीचे आप देखिए 3000 रुपया का डिविडेंड हो गया। कब हुआ है ये? फाइनेंशियल ईयर 2021 में। और उसका रीजन भी है, उस समय में तेल के प्राइस गिर गए थे, पूरा दुनिया ही घर के अंदर ही थी, तो प्रॉफिट जरूर गिरे होंगे। अब ये फैसिनेटिंग मुझे क्यों लग रहा है, पिछले 2 सालों में आप देखिए डिविडेंड किस हिसाब से बढ़ रहा है। और ये जो नंबर है 9485, ये तो अभी तक का डिविडेंड है, ये तो फाइनल डिविडेंड अभी तक और बढ़ सकता है ये एक्चुअली में। तो इसीलिए शॉर्ट टर्म के लिए बिल्कुल फैसिनेटिंग है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए मतलब ठीक ठाक चलेगा वैसा, अ, एक्सपीरियंस है। तो जो सबसे बड़ी जो चीज है वो है कॉन्सिस्टेंसी की कमी हमको देखने को मिल रही है। कहां पर? डिविडेंड बढ़ने पर, ठीक है। अब क्या मैं यहां पर ओएनजीसी को दोष दूंगा? नहीं, मैं बिल्कुल यहां पर ओएनजीसी को दोष यहां पर नहीं देने वाला हूं, क्योंकि ये नेचर ऑफ बिजनेस ही ऐसा है। ये ऑयल एंड गैस का बिजनेस है, यहां पर ऑयल प्राइस में रियलाइजेशन ज्यादा होगा, तेल का भाव ऊपर जाएगा तो क्या होगा, रियलाइजेशन जो है वो बहुत अच्छे होंगे और प्रॉफिट्स भी बहुत अच्छे होंगे। जैसे लेटेस्ट एग्जांपल 2022, 2023 जो फाइनेंशियल ईयर मैं बता रहा हूं, ठीक है, एफ वाई, ये लेटेस्ट एग्जांपल है, बहुत अच्छा प्रॉफिट्स हुआ है।
और इतना अच्छा प्रॉफिट हुआ है कि गवर्नमेंट ने विंडफॉल टैक्स लगा दिया। तो इसीलिए जो ओएनजीसी है, ऑयल इंडिया जो एक्सप्लोरेशन कंपनी है, वो लोग विंडफॉल टैक्स भी दे रही है। तो अभी टाइम बहुत अच्छा है, लेकिन मैं वही इन्वेस्टर हूं फॉर एग्जांपल, चूंकि मैं तो बहुत लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूं, आप विश्वास नहीं करेंगे, मैं 2014 से मैं होल्ड कर रहा हूं, तो मेरे सब बेट्स सही नहीं गए हैं जब मैं ओएनजीसी की बात कर रहा हूं। अगेन प्लीज इसको रिकमेंडेशन जैसा बिल्कुल मत समझिएगा, अच्छा खराब कुछ भी, अपने एक्सपीरियंस से मैं शेयर कर रहा हूं। लेकिन अब मुझे एक अच्छा एक्सपीरियंस एक्चुअली में होना शुरू हुआ है, जहां पर डिविडेंड भी अच्छे मिल रहे हैं और यहाँ पर अभी थोड़ा शेयर प्राइस भी बढ़ना शुरू हुआ है, क्योंकि तब तो बहुत नीचे ही शेयर प्राइस एक्चुअली में रहता था। बट मैं आपको वही बता रहा हूं कि, और उस समय में हमारी उतनी नॉलेज भी नहीं थी जो ऑयल का जो एक्टिव मैनेजमेंट कर सके, ठीक है। ऑयल का एक्टिव मैनेजमेंट का मतलब है कि देखिए हर बिजनेस का नेचर समझना है। जैसे आईटीसी का बिजनेस है कि वो सिगरेट एफएमसीजी में है, हिंदुस्तान यूनिलीवर एफएमसीजी में बिजनेस है, इंफोसिस आईटी कंपनियों का बिजनेस है। ये नेचर ऑफ बिजनेस ही है। और ये नेचर ऑफ बिजनेस में सबसे इंपॉर्टेंट, ये बिजनेस वोलाटाइल हमेशा रहेगा, साइक्लिकल हमेशा रहेगा। कल तेल के भाव गिर जाते हैं तो प्रॉफिट भी गिरेगा। अब ओएनजीसी के केस में जब मैं Business एनालिसिस करता हूं तो जो सबसे बड़ा अगर कोई ट्रिगर होगा फ्यूचर के लिए, वो होगा जो एक्चुअली में ओएनजीसी के लिए नेगेटिव अभी तक हो रहा है कि उनका जो ऑयल प्रोडक्शन है, मैं यहां थोड़ा बड़ा कर देता हूं ताकि आपको अच्छे से दिखे, ठीक है। तो उनका जो ऑयल जो प्रोडक्शन है और गैस का जो प्रोडक्शन है वो एक्चुअली अभी नीचे जा रहा है, ठीक है। अब 2023 में ऐसा एक्सपेक्टेशन है, पता नहीं होगा या नहीं होगा, कि जो केजी बेसिन है वहां पर जो प्रोडक्शन है वो इंक्रीज हो। अगर ये होता है तो क्या होगा कि जो पिछले कुछ सालों से जो तेल का जो प्रोडक्शन गिर रहा है वो एटलीस्ट बढ़ना शुरू होगा। तो बिजनेस बढ़ेगा तो प्रॉफिट्स भी बढ़ेंगे, प्रॉफिट्स बढ़ेंगे तो हम लोगों के लिए डिविडेंड का एक्सपेक्टेशन रह सकता है। अभी तो क्यों इतना अच्छा डिविडेंड मिल जा रहा है 2022-23 में, रीजन क्या है कि तेल के भाव यहां पर बढ़े हुए हैं, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट डेटा दिखाता हूं, आप ये वाला डेटा देखिए 71,174, ये क्या डेटा है? अगर एक लाख रुपया वही जनवरी 2022 में आपने इन्वेस्ट किया होता तो आपको 71,000 रुपीस अभी तक क्या मिल गया होता, आपको अभी तक डिविडेंड टोटल मिल गया होता। तो ऐसा भी नहीं है कि ये जो एक लाख रुपया आपने जो इन्वेस्ट किया स्टार्टिंग में, ये तो मार्च 2020 हो गया, मैं यहाँ पर जो पुराना 2012 का जो डेटा जो था जब 170 का भाव था, तो ऐसा भी नहीं है कि वो टोटल नेगेटिव था, सत्तर हजार इकहत्तर हजार तो डिविडेंड इन्वेस्टर को मिला ही है। तो ओवरऑल मैं यहां पर एक ही चीज लास्ट में मैं जरूर बोलना चाहूंगा, ओएनजीसी का डिविडेंड कॉन्सिस्टेंट रहा है, हर साल उन्होंने एटलीस्ट डिविडेंड तो दिया ही है, लेकिन इन्वेस्टर को एक्टिवली बिजनेस का नेचर भी समझना है। यहां पर आपने एक लाख, दो लाख या पांच लाख रुपया इन्वेस्ट कर दिया और आप सोचेंगे कि हर साल मुझे पांच परसेंट एश्योर्ड रिटर्न मिलेगा, दस परसेंट एश्योर्ड मिलेगा। एश्योर्ड तो खैर किसी भी स्टॉक में नहीं मिलेगा, लेकिन वो पॉसिबिलिटी नहीं, सब तेल के प्राइस पर और ओएनजीसी का खुद का बिजनेस के ग्रोथ पर डिपेंड करता है, ठीक है। ऑयल का प्राइस ज्यादा होगा, प्रॉफिट यहां पर बढ़ेगा। नेक्स्ट ट्रिगर जो मैंने बताया, प्रोडक्शन इंक्रीज यहां पर हो सकता है, जिसके लिए इन्वेस्टर्स को 2023 में एक्टिवली देखना है। यहां पर कुछ संकेत मिल रहे हैं या नहीं। बाकी डिविडेंड में वोलेटिलिटी बहुत है, कॉन्सिस्टेंट है, हर साल मिला है, लेकिन किसी साल आप देख सकते हैं लाख में 3100 भी मिला है, किसी साल लाख में 9000 भी मिला है, ठीक है। तो आपको बिजनेस का अंडरस्टैंडिंग बहुत जरूरी है। शॉर्ट टर्म के अगर आप इन्वेस्टर है, मतलब लास्ट 2-3 साल में आपने इंटर किया हुआ है फॉर एग्जांपल इस बिजनेस में, तो आपको शेयर प्राइस भी एक अच्छा एक्सपीरियंस मिला होगा और डिविडेंड का तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिला ही होगा। लेकिन लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर है, जैसे मैं थोड़ा सा ज्यादा लॉन्ग टर्म का इन्वेस्टर हूं, तो उनके लिए बहुत अच्छा एक्सपीरियंस नहीं रहा होगा, लेकिन एटलीस्ट डिविडेंड यहां पर जो है इन्वेस्टर्स को मिला हुआ है। बाकी जैसे मैं अपने portfolio की बात करूं तो चूंकि नेचर ऑफ बिजनेस इतना वोलाटाइल है, तो मैं चूंकि एसेट एलोकेशन पर बहुत भरोसा करता हूं, तो एसेट एलोकेशन के हिसाब से जो टोटल portfolio का जो परसेंटेज है वो मैंने ONGC का हमेशा से कम रखा है। मतलब ये कभी भी 4, 5, 6% तक तो मैंने होने ही नहीं दिया है, क्योंकि बिजनेस का नेचर ही ऐसा है जहां पर अच्छा टाइम होगा तो सही रहेगा और खराब टाइम होगा तो थोड़ा सा टफ हो सकता है। इसलिए मैंने बहुत कम में ही रखा हुआ है ताकि ओवरऑल portfolio को खराब यहां पर नहीं हो। बाकी आपके क्या व्यूज हैं ONGC के ऊपर, इन डेटा से आपको क्या चीजें नई सीखने को मिली है वो भी मुझे जरूर बताइएगा। Thank you दोस्तों।
इन्वेस्टर्स के जॉब है, बिजनेस है या वो पढ़ाई कर रहे हैं और डेली न्यूज और नॉइज में इन्वेस्टिंग पर फोकस कर पाना एक बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता है। प्लस इतनी सारी स्ट्रेटेजीज हैं कि कंफ्यूजन हो जाता है कि करना क्या है। तो हम स्टॉक सिलेक्शन और Sector एनालिसिस पर एक कॉम्प्रहेंसिव कोर्स लेकर आए हैं जहां पर live demo, tools, live classes, learning materials, market insights, इन सब के बारे में हम बात करेंगे। छह घंटे से ज्यादा का यहां पर कंटेंट है जहां पर आपको इन्वेस्टमेंट से जुड़ी यूनिक इनसाइट्स मिल सकती है। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है और इस कोर्स को एक भारी डिस्काउंट में आप अवेल कर सकते हैं और मुझे उम्मीद है ये कोर्स आपको एक डायरेक्शन जरूर देगा। Thank you दोस्तों।